Hello everyone, welcome to magnet brains. My name is CS Fajal Poophli और इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं about secret partner Okay, as the name suggests, secret partner मतलब क्या होगा? Something secrecy में रखा हुआ, something लोगों से चुपा हुआ तो बिलकुल कुछ ऐसा ही होता है about हमारा secret partner See, इस से पहले हम already दो partners के बारे में बात कर चुके One was active, another one was sleeping मतलब totally opposite, एक अगर active है तो दूसरा क्या है? सोता हुआ, sleeping partner है यहाँ पर हम बात करेंगे secret partner की और कैसे वो active और sleeping से different होता है उसके बारे में भी So that हमें concept clarity जादा अच्छे से हो कि types of partner में actually इतने types क्यों रखे गए तो secret partner basically वो partner होता है जिसकी identity general public से क्या हो hide की गई हो For example, अगर हम दें तो मैंने सोचा मैं एक partnership firm खोलती हूँ अब मैंने 5 लोग select किये और मेरा जो business idea था वो बहुत अच्छा था अब एक इंसान था market में जिसको मेरा business idea बहुत अच्छा लगा और उसने बोला कि हाँ मैं भी participate करना चाहता हूँ लेकिन उस particular इंसान की जो reputation थी general public के बीच में वो जादा अच्छी नहीं थी उसका experience general public के साथ इतना अच्छा नहीं था तो उसने क्या request किया कि मैं आपकी partnership firm में तो आना चाहता हूँ लेकिन आप एक काम कीजे का कि general public को मेरे बारे में मत बताएगेगा क्योंकि कही न कहीं मेरे और उनके relationship इतने खास नहीं रहे है तो अब हम क्या promise कर रहे हैं उसे कि आप हमारे partnership में partner तो बन जाएगे लेकिन हम आपकी identity क्या करेंगे? hide करके रखेंगे, general public को नहीं बताएगे तो ऐसा जो partner आ रहा था जिसने general public के सामने अपनी identity को hide रखने की बात करी थी उस partner को हम क्या बोलेंगे? secret partner बोलेंगे it's not necessary हमेशा यही scenario, reputation वाला या चुपाना हो कोई भी ऐसा scenario हो सकता है, यह सरफ एक example था जो मैंने समझाने के लिए दिया तो secret partner मतलब वो partner जिसकी identity general public के सामने hide की गई है बट still वो partnership firm का हिस्सा है अब इसके features क्या होते हैं? first इससे question किया गया, क्या आप day-to-day management में participation का मौका चाहते हैं? क्या आप day-to-day management में participate करेंगे? उसने बोला, yes, बिल्कुल करेंगे मैं बिल्कुल करूँगा day-to-day working में, management में participation लेकिन secretly, लेकिन क्या? चुपा के लोगों के सामने ये बात नहीं आना चाहिए back office पे बैट के मैं कितना मर्जी काम करनूँगा लेकिन front office में मैं कभी नहीं आना चाहूँगा तो ये day-to-day management तो संभालता है लेकिन कैसे वे में, secret वे में लोगों से चुपा के for example, अगर partnership firm एक press conference organized कर रहे है तो वहाँ पे ये partners की chairs के साथ जो chair रखी होगी, वहाँ पे नहीं बैठेगा ये अगर कुछ संभालना होगा तो back office से संभालेगा लेकिन लोगों तक अपना face नहीं दिखाएगा तो ऐसे partner को हम बोलते है secret partner फिर इससे पूछा, क्या आप capital लेके आएंगे तो इसने बोला, हाँ, मैं capital जरूर लेके आऊंगा मैं पैसे जरूर लेके आऊंगा मुझे पैसे की कोई problem नहीं है थर्ड इससे पूछा गया किया आप profit and loss में share चाहते हैं तो उसमें इसने बोला येस, मैं profit and loss में अपना share चाहता हूँ अगर मैं capital ला रहा हूँ secretly management भी देख रहा हूँ तो obviously मेरा इतना तो बनता है कि मैं share लाऊं कहाँ पे profit and loss में फिर इससे पूछा what about liability, liability का क्या क्या आप liability भी share करना चाहते हैं तो इसने बोला yes, बिल्कुल share करेंगे और unlimited way में ही करेंगे अब questionableize होता है अगर ये सारी चीज़े वही कर रहा है जो active partner कर रहा है तो इसमें और active partner में difference क्या हुआ secret partner और active partner में सर्फ एक difference होता है वो ये होता है कि active partner की जो identity है, वो logo से चुपी नहीं होती है whereas secret partner की जो identity है, वो क्या होती है logo से चुपी हुई होती है तो active partner और secret partner में difference हमझ में आया अब हम बात करें sleeping partner और secret partner की तो उनमें क्या difference होता है उनमें भी maximum चीज़े सेम होती है बस एक चीज़ दिफरेंट होती है कि sleeping partner management में participate नहीं करता है whereas जो secret partner होता है वो management में participate तो करता है लेकिन कैसे secretly so ये था something about secret partner अब हम आगे बात करेंगे जो बचे हुए हमारे types of partners हैं उनके बारे में but for this video that's it thank you so much for watching